Viewers आपके सामने एक चैनल का अनिलिटिक्स उपन है आप इस चैनल के अगर सबस्क्राइबर देखें तो वह है 6.9 मिलियन सबस्क्राइबर यानि के 7 मिलियन के करीब इसके सबस्क्राइबर है और इस पर अगर अपलोड देखें वह वीडियो कितनी अपलोड हैं तो 163 वीडिय वो है 10.4K डालर और मैक्सिमम की तो हम बात ही नहीं करते हैं यानि कि ये चैनल एक महीने में 10,000 डालर कमा रहा है तो विवर्स ये आपको यकीन करना पड़ेगा क्यूंकि जो आगे मैं आपको कंटेंट दिखा रहा हूं इसका जो कंटेंट है न तो आप बिलकुल यकीन कर ल कि आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि वाकी ये बंदा इतना कमा रहा है अब हम 10,000 डालर को पाकिस्तानी रुपए में कनवर्ड करते हैं और देखते हैं कितना बंदा है तो इसके लिए आपने आज़ जाना है गूगल पे यहां पे आपने सेट करना है डालर टू पीके आर तो इस टाइम एक डालर पाकिस्तानी रुपए के 283 के बराबर है तो हमारे पास कितने डालर है जो चैनल वो कमा रहा है 10,000 डालर तो आपने ये 10,000 पूट करने हैं तो ये देखें जो पाकिस्तानी रुपए बन रहा है 28,30,000 रुपए तो विवर ये तो आपके लिए यकी करना बड़ी मुश्किल बात होगी लेकिन विवर्स वाकिए यूटूब इतना पैसा देता है क्योंकि इस चैनल पे व्यूज काफी ज्यादा है इसके सब्सक्राइबर काफी ज्यादा है 7,000,000 इसके सब्सक्राइबर है कोई बंदा 1,000,000 यूटूब पे सब्सक्राइबर क वीडियोस आप इसकी popular वीडियोस पे आजएं तो ये देखे 94 million views 81 million views 73 million views यह नहीं कि इसकी हर वीडियो में millions में views हैं अब आप इसकी वीडियोस देखें तो ये तक्रीबन hydraulic press पे वीडियोस हैं तो वीवेश अब हम इसके पास इस तरह की विडियोस कहां से आईं, तो viewers आपने टेंशन नहीं लेनी, वो भी आपको मैंने बताना है, क्या आपने विडियोस कहां से लेनी हैं, बिल्कुल copyright free विडियोस होंगी, और साथ साथ आपको editing भी, मैं आपको बताऊंगा आपने किस तरह करनी है तो वीवर्स आपने अगेन आ जाना है यूट्यूब पे यहाँ पे आपने सर्च करना है हिड्रॉलिक प्रेस तो आपके सामने ये देखें काफे सारी वीडियोस आ जाती है एक चैनल है क्रेजी हिड्रॉलिक प्रेस यह आपके सामने आ गया इस पे सारी hydraulic press वाली वीडियोज है आप इसकी किसी वीडियो पे क्लिक करें यह देखें हमने क्लिक किया इसकी वीडियो देखें अब हम चाहते हैं इस वीडियो को यहां से डाउनलोड करें तो आपने क्लिक करना है शेयर पे तो यहां पे आने के बाद आपने snap tube के थुरू डाउनलोड वीडियो कर लेनी है तो viewers अब आपके पास वीडियो डाउनलोड होकर आ गई है अब बात आती है कि आपने इस वीडियो को किस तरह बनाना है किस तरह इसकी editing करनी है और कैसे YouTube पे अप्लोड करना है यह सारे का सारा आज की वीडियो में आपको बताऊंगा तो अब आपने जो वीडियो के editing करनी है आपने आ जाना है in short पे तो यहां पे आने के बाद आपने वीडियो पे क्लिक करना है new पे क्लिक करना है और वीडियो को select कर लेना है पार्ट है उसको आपने cut कर देना है जहां तक आपको वीडियो अच्छी लग रही है वहां तक आपने रखना है आगे भी cut कर देना है इसका जो music है जो volume है आपने उसको zero कर देना है देन आपने यहां पे text लिखना है जैसे मैं लिखता हूँ hydraulic wishes ball फिर मैं लिखता हूँ who will win यह लिखने के बाद अब बारी आ जाती है आपने थोड़ी सी यहां पे voice over करनी है पीछे ताके यह content आपका बन जाए आपको कोई copyright ना है आपने music पे click करना है देन आपने record पे click करना है तो यहां पे आपने voice over करनी है मैंने already यह voice over कर रखी है यह सुनें आप विवर्स आपके सामने hydraulic press और बाल है तो विवर्स voice over करने के बाद आपकी वीडियो बिल्कुल ready है अब आपने इसको क्या करना है save पे click करना है तो यह वीडियो आपके पास save होकर आपके mobile की gallery में आ जाएगी अब next step है हमने इसको YouTube पे किस तरह upload करना है तो YouTube पे upload करने का भी एक तरीका होता है अगर आप इस तरीके से इस method से upload करेंगे तो आपकी वीडियो शाट स्वीर में भी जाएगी और आपकी वीडियो पे views भी आएगे तो viewers आपने आ जाना है YouTube पे नीचे आपको option मिलता है create a shot upload a video आपने create a shot के through video upload नहीं करने है आपने क्लिक करना है upload a video पे वीडियो को select करना है next करना है तो यहाँ पे आने के बाद अब आपने क्या करना है वीडियो को unlisted रखना है upload shot पे click कर देना है यहाँ पे आपने कोई title वगरा नहीं लिखना तो viewers वीडियो का title और description लिखने के लिए आपने आ जाना है YT studio में यहाँ पे आपने click करना है content पे then आपने click करना है shots पे तो यह देखें आपके सामने video show हो रही है आपने video पे click करना है यह देखें 23 March आपने इसको erase कर देना है अब यहाँ पे आप वीडियो का title लिखें जैसे मैं लिखता हूँ hydraulic press versus ball then आप आपने यह hashtag लास्मी लगाना है आपने लिखना है है shots हैश experiment हैश viral अब यह लिखने के बाद इस सारे को आपने यहाँ से copy करना है और जाके description में paste कर देना है और ball के आगे से आपने इसको enter पे click करना है ताकि यह नीचे आजाए अब यहाँ पे आपने 3-4 और hashtag लगाने है यह से मैं लगाता हूँ हैश viral, हैश trending shots, हैश whitey shots thanks for watching तो viewers अब इसके description भी होगे title भी होगे अब बारी आती है tags की, आपने tags में आ जाना है अब आपने सबसे पहले लिखना tags hydraulic press versus ball फिर ball, फिर hydraulic press, experiment, shots whitey shots, viral shots, trending shots यह सारे आपने यहाँ पे लिख देने हैं, अब आपकी video के SEO complete हो गई है अब आपने इसको क्या करना है visibility पे click करना है यहाँ पे आपने public करना है और उपर save पे click कर देना है तो viewers इस तरह आपकी video YouTube पे upload हो जाएगी और यह आपकी video 100% shot speed में जाएगी और 100% आपकी video पे views भी आएगे अगर आप इस तरीके से video upload करते हैं तो viewers अब मैंने आपको content भी बताया आपको वो channel भी दिखाया उसकी earning भी दिखाई और आपको editing करके भी दिखाई और video upload करके भी दिखाई अब आगे आपका काम है कि आपने काम start करना है या नहीं अगर आप आज काम start करेंगे तो 3-4 मनत के बाद आप भी YouTube से कमा रहे होंगे तो viewers आप देर ना कीजिए YouTube पे काम start कीजिए क्योंकि ये पैसा कमाने का बहुत ही असान तरीका है YouTube पे काम करने के साथ आप जाब या student हैं जो भी काम करते हैं आप वो भी कर सकते हैं तो viewers अगर आज की वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सबस्क्राइब कर दें तो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक के लिए अलाँ आफेस